अगर आप UP TGT PGT math की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोगों के लिए चैनल काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आज की इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि डोमेन कैसे निकालते हैं, किसी फंक्शन का डोमेन कैसे निकालते हैं और क्या चीज़ें उसमें हमें ध्यान रखनी होती है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिएगा, डोमेन यानी कि प्रांत जिसको हम कहते हैं, इसका मतलब होता है प्रांत का, अगर मैं आपको सीधे से बताऊं बहुत ही आसान भाषा में, तो डोमेन का मतलब होता है एक्स की वे वैल्यूज़ होती हैं जिनको हम यहाँ पे रख सकते हैं, यानी कि एक्स जिन जिन वैल्यूज़ को यहाँ पे ले सकता है उसको हम डोमेन बोलते हैं। ठीक है, देखिएगा जैसे यहाँ पे अगर हम बात करें, एक एग्जांपल मैं अगर आपको बताऊँ, जैसे मान लो कि टू एक्स है, ठीक है, कोई फंक्शन है, ऐसे लिख देते हैं, कोई फंक्शन हमारा है f of x is equal to two x. अब आप देखो कि एक्स की जगह आप कोई भी वैल्यू रखो, माइनस इन्फिनाइट से प्लस इन्फिनाइट के बीच में आप कुछ भी वैल्यू रखो, चाहे जीरो रखो, चाहे वन रखो, चाहे टू रखो, आपको कोई ना कोई वैल्यू मिल जाएगी, कोई रियल वैल्यू ज़रूर मिलेगी। ठीक है, लेकिन वहीं पे अगर हम बात करें, एक फंक्शन मैं आपको दिखाता हूँ, वन बाई एक्स या वन बाई टू एक्स ही आप ले लो। अब देखो यहाँ पे आप सारी वैल्यूज़ को रखेंगे तो कुछ ना कुछ वैल्यू ज़रूर आएगी, चाहे डेसिमल में आए चाहे जिसमें कोई रियल वैल्यू ज़रूर आएगी। लेकिन अगर आप x is equal to zero रख देते हो तो क्या होगा पता है, ये ये हो जाएगा one by two into zero और ये बन जाएगा वन बाई जीरो, जो कि जीरो से भाग करना अपरिभाषित होता है। क्या होता है? अपरिभाषित होता है। चूँकि ये डिफाइन नहीं हुआ ना, इसको हम कह सकते हैं कि ये डिफाइन नहीं हुआ, हमें कोई रियल वैल्यू नहीं मिली, तो इसलिए हम क्या कहेंगे कि जब भी कोई भी अगर फंक्शन दिया है, ठीक है, इस तरीके से है, अंश और हर में है या न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में है, तो उसका जो डिनोमिनेटर होगा, जो हर होगा, वो कभी भी जीरो नहीं होना चाहिए। ठीक है, जैसे यहाँ पे x की वैल्यू जीरो रखने पर ये जीरो हो रहा था, तो ये डिनोमिनेटर पूरा जीरो नहीं होना चाहिए। जैसे एक एग्जांपल मैं आपको और दिखाता हूँ, जैसे f of x is equal to, यही एग्जांपल लेते हैं, टू एक्स प्लस थ्री है। अब यहाँ पे देखो, <clears throat> यहाँ पे क्या था, x is equal to zero नहीं हो सकता था। क्यों नहीं हो सकता था? क्योंकि उस पर ये हमारा हर जो है वो जीरो हो जा रहा था। यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो इसमें जो है x is equal to zero अगर आप रखते हो, देखो x is equal to zero रखेंगे तो क्या आएगा, ये हो जाएगा two into zero plus three, और यहाँ से अगर हम रखेंगे तो टू और ज़ीरो का मल्टीप्लाई जीरो होगा, प्लस थ्री यानी कि थ्री आएगा। अब देखो ये डिफाइन हो रहा है, तो हमारा कहने का मतलब है कि हमारा हर जीरो नहीं होना चाहिए, यानी कि ये वाला जो पार्ट जो है ये जीरो नहीं होना चाहिए। तो x भले भी जीरो हो जाए, देखो यहाँ पे क्या था, x zero अगर हो गया था, जैसे मान लो x हमने जीरो रखा तो हमारा हर जीरो हो जा रहा था, इसलिए यहाँ पे अपरिभाषित था। लेकिन यहाँ पे x zero रखने पर भी ये हर जो है जीरो नहीं हुआ, इसलिए ये परिभाषित है। अच्छा, किस पॉइंट पर ये अपरिभाषित हो जाएगा, देखिएगा <clears throat> अगर आप ऐसे निकालें <clears throat> तो टू एक्स प्लस थ्री, अगर जीरो किस पॉइंट पे होगा ये चेक कर लेते हैं। Two x is equal to plus three इधर आएगा तो माइनस थ्री और x is equal to minus three by two, यानी कि इस पॉइंट पर x is equal to minus three by two पर ये हमारा जो फंक्शन है ये डिफाइन नहीं होगा। यानी कि इस पॉइंट पर जो है अगर हम x की जगह इस पॉइंट को रख दें माइनस थ्री बाई टू तो ये हर हमारा जीरो हो जाएगा और जब ये जीरो हो जाएगा तो ये फंक्शन अनडिफाइंड हो जाएगा इस पॉइंट पर। तो इसका जो डोमेन होगा वो हम लिख सकते हैं ऐसे, क्योंकि पूरे रियल नंबर पर ये डिफाइन है, आर मतलब रियल नंबर, पूरे आर रियल नंबर का सेट है आर। इसमें से हम निकाल देंगे कौन सा point, minus three by two, ये इसका डोमेन हो जाएगा। इस तरीके से हम डोमेन को लिख सकते हैं, ठीक है। और भी तरीके हैं लिखने के, फिलहाल ये आसान तरीका है लिखने का। चलिए अब हम कुछ क्वेश्चंस देखते हैं। देखिएगा क्वेश्चन लगाने से पहले मैंने आपको ये वाला टाइप बता दिया कि अगर अंश और हर के रूप में है तो हर आपका कभी भी शून्य नहीं होना चाहिए, हर की वैल्यू शून्य नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अब दूसरा मैं आपको बताता हूँ, जैसे अगर अंडर रूट में कोई चीज़ है तो हमेशा आप जान लें कि जो अंडर रूट के अंदर वैल्यू है वो हमेशा जीरो से जीरो या जीरो से बड़ी होनी चाहिए, कभी भी नेगेटिव नहीं होनी चाहिए, ठीक है। या तो जीरो या फिर जीरो से बड़ी होनी चाहिए, यानी कि पॉजिटिव होनी चाहिए, नेगेटिव नहीं होनी चाहिए, क्योंकि नेगेटिव नंबर का जो है अगर हम रूट लेंगे तो वो कॉम्प्लेक्स नंबर बन जाएगा, हमें रियल वैल्यू चाहिए, ठीक है। चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं कैसे सॉल्व करेंगे। पहला क्वेश्चन हमारा है एफ ऑफ एक्स, यानी कि कोई फलन दिया हुआ है और ये है पी बाई क्यू के फॉर्म में, यानी कि ये अंश और हर के रूप में है, थ्री एक्स प्लस टू। देखिएगा ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, आप इसका फैक्टर कर सकते हैं, ठीक है। फैक्टर करना मैं यहाँ पे नहीं बताऊंगा, मैं डायरेक्ट लिख देता हूँ। इसका फैक्टर हो जाएगा एक्स प्लस टू और एक्स प्लस वन, ठीक है। इसका आप गुणनखंड कर सकते हैं, द्विघात जैसे मध्य पद को तोड़ के करते हैं टू एक्स प्लस वन, इस तरीके से आप कर सकते हो। अब अगर आप देखोगे ध्यान से, सीधे से पता चल रहा है कि अगर हम x is equal to minus two रखते हैं तो ये वाला हमारा जीरो हो जाएगा। अब ये जीरो होगा तो जीरो इंटू समथिंग जीरो ही आएगा और वन बाई जीरो का फॉर्म बन जाएगा। इसलिए हमें इससे बचना है, x is equal to minus two से हमें बचना है। और आप देख रहे हो अगर x is equal to minus one रखते हो तो ये वाला जीरो बन जा रहा है और ये जीरो होगा तो जीरो इंटू समथिंग जीरो ही आएगा, फिर से हमारा जीरो वाला बन जाएगा वन बाई जीरो, जो कि हमें नहीं चाहिए। तो सिर्फ ये दो पॉइंट हैं, <clears throat> x is equal to minus two और x is equal to minus one, जिन पे ये हमारा जो डिनोमिनेटर है, जो हमारा हर है, वो जीरो बन जा रहा है और हमें जीरो चाहिए नहीं, क्योंकि अगर जीरो होगा तो फंक्शन डिफाइन नहीं होगा। तो इसलिए अगर हम इसका डोमेन लिखना चाहें तो आप लिख सकते हो डोमेन, ठीक है। डोमेन कैसे लिख देंगे आप, आप लिखोगे रियल नंबर, क्योंकि रियल नंबर में सारे नंबर्स आ गए, माइनस क्या क्या माइनस करना है, ये देखो सेट है, करली ब्रैकेट लगा है, सेट है, minus one and minus two. इसका मतलब हो गया कि रियल नंबर के सेट में से माइनस वन और माइनस टू दो पॉइंट को अगर हम निकाल दें तो बाकी जितने भी पॉइंट होंगे वो सारे इस, इस फंक्शन के जो है वो डोमेन में आ जाएंगे। सारे वैल्यूज़ पे ये डिफाइन होगा, सिर्फ माइनस वन माइनस टू पे ये डिफाइन नहीं होगा। आएगा इस तरीके से हम दूसरा क्वेश्चन देख लेते हैं।
देखिएगा हमारा दूसरा क्वेश्चन है, एक फंक्शन है जो कि under root x square minus three x plus two है। मैंने आपको यहाँ पे बताया था कि जब भी अंडर रूट में कोई वैल्यू होगी तो वो हमेशा जीरो या फिर जीरो से बड़ी होनी चाहिए, यानी कि पॉजिटिव होनी चाहिए, निगेटिव नहीं होनी चाहिए। आइएगा इसकी, इसका फैक्टर करके हम देख लेते हैं। पहले इसका फैक्टर ही करेंगे, इसका डोमेन निकालना है तो पहले फैक्टर करेंगे। देखो इसका जब फैक्टर कर, करोगे आप तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा x माइनस टू और x minus one. ये फैक्टर आप कर लीजिएगा, ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, द्विघात बहुपद है। द्विघात बहुपद का गुणनखंड करना आप जानते हैं, मध्य पद को तोड़ के करते हैं, ठीक है, इतना आप कर लीजिएगा। देखो अब हमें ये फैक्टर मिल गए दो, अब हमें बचना किससे है कि हमारा नेगेटिव ना बन जाए, ठीक है। तो पहले हम इसके निकालेंगे, अगर हम किसको बोलते हैं जीरोज़, या आप कह लो इसके मूल निकालेंगे या जीरोज़ कह लेंगे, तो हमें मिलेगा x is equal to one and x is equal to two. देखो कैसे करेंगे, शॉर्ट में मैंने कर दिया था, अब मैं आपको बताता हूँ। देखो जैसे पहले हम निकाल लेते हैं कि किस पॉइंट पर ये हमारा जीरो हो रहा है, ठीक। अब आप इसका निकालना जानते हैं जीरो। एक बार हम अगर इसको जीरो करेंगे x minus one is equal to zero, तो यहाँ से हमें मिलेगा x is equal to one. अगर हम इसको जीरो करेंगे x minus two is equal to zero, तो हमें मिलेगा x is equal to two. तो देखो अगर हम नंबर लाइन खींचे यहाँ पे, तो ये यहाँ पे देखो ये माइनस इन्फिनिटी है, ये प्लस इन्फिनिटी है, यहाँ पे हमें मान लो कहीं पे वन मिल गया, कहीं पे टू मिल गया, ठीक है। आप ध्यान से देखिएगा, ये हमारे दो क्या हैं, ये जीरोज़ हैं, ठीक है। अब सुनो बात, <clears throat> अब हमें चाहिए क्या, हमें चाहिए कि ये जो हमारा अंदर वाला है ये हमारा जीरो हो जाए या तो जीरो से बड़ा हो जाए। तो जीरो किस किस पॉइंट पे होगा, एक और दो पे जीरो होगा, क्योंकि यहाँ पे हमने आपको दिखाया is equal to zero करेंगे तो एक्स की वैल्यू एक या दो आएगी, एक और दो पे जीरो होंगे। अब हमें देखना है क्या एक से छोटी वैल्यू पर भी ये जीरो या जीरो से बड़ा आता है, ठीक है। तो एक से छोटी वैल्यू आप कोई भी लेके यहाँ पे देख सकते हो, जैसे मान लो यहाँ पे आप कोई भी वैल्यू, जैसे एक से छोटी वैल्यू क्या आएगी, जीरो ही आएगी, मान लो जीरो ही ले लेते हैं। तो अगर हम जीरो को यहाँ पे जीरो पे अगर हम जीरो रख के देखते हैं तो देखो यहाँ जीरो रखोगे तो माइनस टू आएगा, यहाँ पे जीरो रखोगे माइनस वन आएगा, और माइनस टू माइनस वन गुणा हो गया तो प्लस बन जाएगा, ठीक है। तो प्लस बन जाएगा, इसका सीधा सा मतलब है कि यहाँ पे इस वाले रीजन में पूरा ये क्या हो रहा है, प्लस में आ रहा है। अच्छी बात है, क्योंकि हमें चाहिए कि हमने बताया था कि अगर जब भी रूट में कोई चीज़ रहती है तो वो हमें चाहिए क्या, a is greater than zero, या तो जीरो के बराबर है तो जीरो से बड़ा यानी कि पॉजिटिव हो, तो हमें पॉजिटिव मिल गया। अब एक और दो के बीच में कोई पॉइंट लेके देख लो, एक और दो के बीच का कोई पॉइंट बताओ, जैसे मान लो वन बाई टू आएगा, one by sorry one by two यहाँ पे आपका आ जाएगा वन पॉइंट फाइव, या आप इसको लिख सकते हो थ्री बाई टू, ठीक है। थ्री बाई टू रख के देखो <clears throat> कितना आएगा। देखो थ्री बाई टू रखेंगे ना, क्योंकि ये दो से छोटा है, यहाँ पे हम कोई पॉइंट ले रहे हैं तो ये निगेटिव आएगा और ये एक से बड़ा है इसलिए पॉजिटिव होगा। पॉजिटिव और निगेटिव का मल्टीप्लाई करेंगे तो निगेटिव ही आएगा, तो जब निगेटिव आएगा तो ये पॉइंट निगेटिव हो गया, और निगेटिव हमें चाहिए नहीं ना, इसको हम छोड़ेंगे, अभी रुक, रुके रहते हैं। आगे चल के देखते हैं दो से बड़ी अगर कोई वैल्यू लेंगे, देखो अगर आप दो से बड़ा कोई वैल्यू यहाँ पे रखोगे तो ये पॉजिटिव बनेगा, दो से बड़ा होगा तो पॉजिटिव ही आएगा, और यहाँ पे चूँकि दो से बड़ा है तो एक से तो ज़रूर बड़ा होगा, यही पॉजिटिव आएगा, पॉजिटिव इंटू पॉजिटिव पॉजिटिव ही बनेगा, ये हमारा दो से बड़ी कोई वैल्यू पॉजिटिव। तो देखो यहाँ से हमारा जो डोमेन बन रहा है, चूँकि हमें पॉजिटिव वाला ही चाहिए, पॉजिटिव और जीरो। <clears throat> देखो एक और दो पे जीरो हो रहा है, बाकी सब जगह पॉजिटिव है, तो जो हमारा डोमेन बन जाएगा इसको हम लिख सकते हैं, देखो माइनस इन्फिनिटी से वन तक, माइनस इन्फिनिटी से वन तक। यहाँ पे हम क्या लगाए, इधर क्लोज इंटरवल, इधर ओपन इंटरवल, ठीक है। यहाँ पे सॉरी ये आपका क्लोज हो गया, यहाँ पर ओपन हो गया, और यूनियन करते हैं यहाँ पे। देखो ये हमारा एक से दो तक छोड़ जाएगा क्योंकि यहाँ पे नेगेटिव हो रहा है, हमारा ये जो फंक्शन है ये अंदर वाला ये नेगेटिव बन जा रहा है, इसलिए हम इसको छोड़ देते हैं नेगेटिव वाला। पॉजिटिव लेंगे तो टू से इन्फिनिटी तक, <clears throat> चूँकि टू को हमें लेना है क्योंकि जीरो आता है टू पे और जीरो हमको चाहिए क्योंकि आपने लिखा है जीरो चाहिए, तो यहाँ से हम <clears throat> close bracket लगाएंगे और इन्फिनिटी पर यहाँ पे हम ओपन ब्रैकेट लगाएंगे, ठीक है। तो ये हमारा डोमेन बन जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से हम डोमेन निकालते हैं। आप याद रखिएगा कौन सा फंक्शन किस पॉइंट पर डिफाइन होता है, ठीक है। तो आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। Thanks for watching.